दोस्तों Amazfit ने अपने नई तीन स्मार्ट वाच लॉंच कर दी है Amazfit GTR 3, Amazfit GTR 3 Pro और Amazfit GTS 3 और यह काफी कमाल के फीचर के साथ आने वाली है, पुराने वर्जन से इसमें काफी बड़ा अपग्रेड किया गया है, बाकी कुछ जगा पर डाउन ग्रेड भी किया गया है, व उसके साथ ही मेरे हर वीडियो पर कोई ना कोई भाई कमेंट करते हैं कि आपने कौन से वाच आच पहने हुई है वीडियो में, तो मैं बता देता हूँ कि आज मैंने Crossbit की Orbit Sport पहना हुआ है और इसकी वीडियो आप लोगों को जल्द ही मिलने वाली है, वीडियो को स्टाट सबसे पहले GTR 3 की बात किरी तो यहां पर आपको Aluminum Build मिलने वाली है, तो build quality काफी solid होने वाली है, और इससे पहले GTR 2 की बात किरी तो वहां पर भी आपको काफी एची quality मिलने वाली है बाकि यहां पर आपको इस बार Matt Finish मिलने वाली है, जो के और ज्यादा premium look आपको देगी, उसके बाद इस वाश में आपको फाइफ फीटिम का स्रेटिफिकेशन मिल जाएगा और सबसे बड़ी चीज यहाँ आपको जो क्राउन बटन मिलती है वो रोटेटिंग क्राउन बटन मिलने वाली है जैसा कि फोशल वाश में या फिर हुआवे की जीटी वाश में देखने को बटन मिलने वाला इसकी मदश स्क्रॉल्लिंग कर सकते हैं तो यह काफी बड़ा अफगरेड़ किया गया है इस बार इसके साथ इसमें आपको हैप्टिक फीडबैक भी मिलने वाला है जैसा कि एपल वाश के कराउन को आपको काफी जबरदस्ट हैप्टिक फीडबैक मिलने नहीं वाला है तो अबर्रेशन को काफी इंप्रूफ किया गया है उसके बार इसमें आपको 1.3-9 इसके आमयड डिस्पेले मिलने वाली है बट इस बार आपको 30 ऐफपेलड नहीं के जगह पर 60 एफपेली वाले पहले के मगाबले तो यह काफी बढ़ा अपगरेड किया गया ह बाकि यहाँ पर आपको 100 plus watch face का support मिलने वाला है और उसके साथ ही इस बार आपको 100 plus AOD watch face का भी support मिलने वाला है तो जैसे आप watch face लगाएंगे वैसे ही आपको Always One BB watch face देखने को मिलेगा उसके साथ ही यहाँ पर आपको 15 animated watch face भी देखने को मिल जाते हैं तो एक तरह से आपको live watch face भी इस बार देखने को मिलेंगे और यहाँ पर आपको काफी सारे editable watch face भी देखने को मिल जाते हैं जो कि आप अपने हिसाब से edit कर सकते हैं उसके बाद जो सबसे बड़ा upgrade किया गया है वह इसके OS में किया गया है क्योंकि इस बर आपको zip OS का support मिलने वाला है तो इससे पहले जो Amazfit का UI रहता था watch में वैसा UI आपको देखने को नहीं मिलेगा पूरी तरह से fresh और new UI देखने को मिलेगा और यहां पर आपको mini app का support भी मिल जाता है तो एक तरह से इन्होंने app development kit भी तयार कर दी है तो जिनको coding अगरा आती है वह mini app को develop कर सकते हैं तो इस तरह के आपको कुछ support भी मिलने वाला है बाकि ऐसा नहीं है कि जैसे वेर ओएस में आपको third party application का support मिलता है तो उस तरह के आपको support नहीं मिलने वाला है बाकि थोड़ा बहुत आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं उसके बाद इस watch में आपको calculator का support भी मिलने वाला है ज को एक साथ यह measure कर लेगा तो एक टैप से आप तीनों result देख सकते हैं तो यह फीचर काफी कमाल का मुझे लगा बाकि इस बार इन्हों ने blood pressure को भी include कर दिया है इस watch में तो यहां पर जो accuracy होने वाली है और यहां पर आपको PPG 3.0 sensor मिलने वाला है तो accuracy भी काफी धमाकेदार ह होने वाली है इस बार उसके साथ ही इसमें auto workout detection का feature भी मिलने वाला है तो eight workout को यह automatic detect कर लेगी बाकि जो सबसे बड़ा upgrade किया गया इसके battery backup में किया गया है और यहां पर 21 days का battery backup मिलने वाला है तो battery backup में काफी बड़ा improvement किया गया है बाकि एक चीज़ यहां पर आपको नहीं मि function नहीं मिलने वाला है जो कि यह मुझे डाउंग्रेड लगा और दूसरी कमी की बात करें तो इस बार भी आपको notification का reply करने का कोई भी feature नहीं मिलता है तो यह मुझे कमी लगी बाकि जो gtr3 pro है उसमें आपको calling function मिल जाता है उसके बाद gts3 की बात करें तो यहां पर भी आप पर आप को डिस्पलेye मिलने वाला है पिछिले वॉच के मकादले काफी बीस्पले होने वाले यहां पर देंवे always । यहां पर आपको बिल्कुल ंशरियमाला है तो यहां पर दो को और जबरता होने वाली है बाकर दिस्पले और बाकी फीचर जितने भी आपको GTR 3 में मिलते हैं वही सब फीचर आपको GTS 3 में मिलने वाले हैं बाकी इसमें भी आपको कॉलिंग फंक्शन नहीं मिलने वाले हैं कॉलिंग फंक्शन बस GTR 3 Pro में मिलने वाला है जो कि थोड़े सी महंगी रहेगी है और इसमें आपको श्ट्रैप अगरा अलग टाइप के मिलने वाले हैं लेदर के श्ट्रैप मिलने वाले हैं तो यही फीचर था कुछ जो मुझे लगा कि आप लोगों को बताना चाहिए और इसका जो प्रैस रखा गया है वो है 180 डॉलर तो लगबख आपको तेरह से साड़े तेरह दार के रेंज में इंडिया में मिल जाएगे और जल्द ही इंडिया में आने वाली है बाकी कोशिश करूँगा कि आप लोगों के लिए इसका रिवीव भी लेकर आऊं तो वस यह दैस वीडियो में उमीद आप लोगों को वीडियो पसान आए होगी पसान आए तो वीडियो को लाइक ज़रू करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें थैंकियो फूर व